Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Australia की, because Australia ने Malabar exercise को दोबारा से ज्वाइन कर लिया है। सो, समुद्री ताकत को और बढ़ाने के लिए भारत ने ये बड़ा कदम उठाया, because, because जो समुद्री जो इंडियन ओशन में चाइना की प्रेजेंस काफ़ी इंक्रीज होती जा रही, होती जा रही है। सो उस, इस चीज़ को देखते हुए इंडिया ने ये कदम उठाया और Australia को Malabar exercise में इंक्लूड कर दिया। सो आज के लेक्चर में जानेंगे कि आखिर Malabar exercise क्या होती है और उसके बाद the Quad, the Quad group, so Quad group के बारे में भी जानेंगे इस लेक्चर में। सो ये एक न्यूज़पेपर कटआउट है। सो इसमें लिखा हुआ है कि Australia to join the Malabar naval exercise. So इस चीज़ को याद रखना, जो Malabar exercise है वो नेवल एक्सरसाइज है और जो कि नेक्स्ट मंथ में होगी। सो Australia ने उसको ज्वाइन कर लिया। Then इसके बाद ये यूएसए का नेवी चीफ ऑफ इंफॉर्मेशन का ट्वीट है। सो इसमें लिखा है जो सी पावर है इंटू फोर, इंटू फोर का मतलब पहले ये तीन नेवी थी बट इसमें Australia की जो गिनती हो, ऐड हो गया है, तो इसी वजह से सी पावर इंटू फोर बताया गया है। सो इससे, सो इस, सो इस ट्वीट से लग रहा है कि कितना एग्रेसिवनेस, एग्रेसिव है इस ट्वीट में। सो यूएसए इतना खुश है। Then इसके बाद ये वर्ल्ड मैप है। सो वर्ल्ड मैप में देखिए, सो ये है हमारा प्यारा भारत, इंडिया। Then India के राइट में जाओगे इस ये है चाइना। सो इस चाइना को टैकल करने के लिए ही the Quad Group को बनाया गया है। सो Quad Group का मेन ऑब्जेक्टिव है चाइना को टैकल करना। सो चाइना के ही वेस्ट में ये है जापान, Malabar exercise, exercise में जापान भी पार्टनर। Then ये है Australia जो कि ओशियन रीजन में आता है। Then this is North America, North America में आता है USA, United States of America. So ये चार कंट्रीज हैं जो कि Malabar exercise में अब होने वाले हैं। सो, सो, सो इस चीज़ को याद रखना। सो अगर आपने UPSC Library को फॉलो नहीं किया तो आप UPSC Library को telgram, फेसबुक और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। Then इसके बाद ये पीआईबी का हिंदी का कटआउट है। सो इस हिंदी के कटआउट में लिखा हुआ है कि जैसा कि भारत समुद्री सुरक्षा क्षेत्र में अन्य देशों के साथ सहयोग तथा Australia के साथ रक्षा क्षेत्र में सहभागिता बढ़ाने के लिए प्रयासरत है। मतलब भारत इंडिया के, भारत Australia के साथ ऑलरेडी है, तो उसी चीज़ को देखते हुए सो इसी बार सो, सो इस बार मालाबार नौसैनिक अभ्यास 2020 में ऑस्ट्रेलियाई नौसेना की भागीदारी देखी जाएगी। सो ये पीआईबी के कटआउट में सीधे सीधा बोला गया है, ताकि बोला गया है कि Australia के साथ इंडिया की पहले से ही वो नेवल एक्सरसाइज होती रही है और और भी बायलेटरल है। सो इसी चीज़ को देखते हुए इंडिया ने, इंडिया ने Australia को Malabar exercise में ज्वाइन किया है।
देन इसके बाद सो इसमें लिखा है कि Australia will join the India led Malabar exercise, जो कि ये बता दिया है। देन सो इसको कि नेक्स्ट मंथ में होगी। So it operate along with the, इसके साथ Malabar exercise में यूएसए होगा, देन जापान होगा। So in an exercise mean to send a message to China. So so इस एक्सरसाइज में Australia को ज्वाइन, ज्वाइन जो किया है, सो एक मैसेज दिया, दिया जा रहा है चाइना को, एक सॉलिड मैसेज दिया जा रहा है। सो इस, so this, so the exercise will be a first for the so called Quad, जो Quad Group है उसकी एक फर्स्ट एक्सरसाइज बोली जाएगी, बिकॉज Quad Group में भी ये चार कंट्रीज हैं, India, USA, Japan, then Australia. So ये चार कंट्री Quad Group में भी और ये चार कंट्री Malabar exercise में है। सो इसी चीज़ को, सो इसको, सो इस एक्सरसाइज को Quad Group, Quad Group का पहले एक्सरसाइज बताया जा रहा है। So, so, so the exercise will be first for the so called Quad. Then the Pacific cooperation between Japan, India, Australia, US जो मैंने बताया। Then the, the exercise will schedule to be held in November, जो कि ये एक्सरसाइज जो नवंबर 2020 में होगी। देन इसके बाद Australia की, Australia की Royal Australian Navy last participate in Malabar exercise in September 27, जो मैंने बताया कि Australia ने ये एक्सरसाइज को दोबारा ज्वाइन किया है। सो बिकॉज ये इससे पहले वो Malabar exercise का पार्ट था, जो लास्ट इसमें उसने पार्टिसिपेट किया था वो 2007 में, मतलब सितंबर 2007 में ज्वाइन किया, लास्ट पार्टिसिपेट किया गया था। सो, सो इस चीज़ को याद रखना कि Australia ऑलरेडी पहले भी Malabar exercise का पार्ट रह चुका है। सो देन बट ये इसने छोड़ा था बिकॉज ऑफ द चाइनाज के अपोजिशन में आकर। पहले Australia चाइना के काफ़ी करीब था, सो इसको चाइना के अप-, चाइना के अपोज करने पर ही Australia ने Malabar exercise से क्विट कर लिया। सो इसके बाद despite the regular request from the Australia, India resisted issuing the invitation due to its concern that the move would give appearance of a quadrilateral military alliance aimed at China. So इसके बाद जो Australia की जो रेगुलर रिक्वेस्ट थी और रेगुलर, रेगुलर रिक्वेस्ट को देखते हुए और उसके बाद इसके अलावा इंडिया ने चाइना के जो एग्रेशन को और एग्रेशन को देखते हुए Australia की जो रिक्वेस्ट थी Malabar exercise को दोबारा ज्वाइन करने को, वो उसको देखा और सो इसी चीज़ को देखते हुए इंडिया ने ये और Australia की रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लिया। देन इसके बाद Malabar exercise, so Malabar exercise के बारे में चल रहा है तो Malabar exercise, Malabar exercise के बारे में पता होना चाहिए। सो ये एक एनुअल ट्राइलेटरल नेवल एक्सरसाइज है, मतलब Australia से पहले ये ट्राइलेटरल थी, लेकिन अब Australia के बाद ट्राइलेटरल नहीं होगी। सो ये एक एनुअल है, मतलब हर साल ये होती है, नवल एक्सरसाइज है, इस चीज़ को याद रखना। नवल मतलब नौसेना एक्सरसाइज है बिटवीन द नेवी, जो कि ये कंट्रीज की नेवीज के बीच में होती है, लाइक इंडिया, जापान और यूएसए। देन अब इसमें प्लस Australia को ऐड कर लेना, सो इस चीज़ को याद रखना। It's so it is held alternately, मतलब ये अल्टरनेट की बेसिस पर होती है।
पहले India then Pacific then India then Indian then Pacific Ocean. So इसी को याद रखना, ये अल्टरनेटिव के बेसिस पर होती है। So it begins as a bilateral naval exercise between India and USA in 1992। So इस चीज़ को याद रखना कि पहले ये दो कंट्री के बीच में हुई थी, बायलेटरल नवल एक्सरसाइज थी जो 1992 से स्टार्ट हुई थी, but, but was expanded into a trilateral form, format with the inclusion of Japan in 2015। और 2015 में जापान को ऐड करके ये ट्राइलेटरल एक्सरसाइज हो गई। सो इस चीज़ को याद रखना। देन इस चीज़ का मतलब सो, सो इस चीज़ में ट्वेंटी ट्वेंटी की जो एक्सरसाइज हो रही है वो हो रही है बे ऑफ बंगाल और अरेबियन में इसको एक्सपेक्ट किया जा रहा है। और जो 2019 की जो एक्सरसाइज हुई थी वो कंडक्ट हुई थी कोस्ट ऑफ जापान, मतलब जापान के कोस्ट में, जापान का कोस्ट कहाँ होता है वो पैसिफिक में है। सो 2019 में पैसिफिक, दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी में ये इंडियन ओशन। सो जो अल्टरनेट बताया कि अल्टरनेटिव बेसिस होते हैं, सो इस चीज़ को याद रखना। Then due to the Covid nineteen pandemic जो एक्सरसाइज होगी वो नॉन कॉन्टैक्ट बेसिस पे होगी, मतलब वो ना ही कोई टच वर्क होगा, नो, मतलब नॉन कॉन्टैक्ट होगा, कोई कहीं किसी के किसी के साथ कोई कॉन्टैक्ट नहीं होगा। सो इस चीज़ को याद रखना, non contact at sea format. Then इसका जो ऑब्जेक्टिव है enhance safety and security in the maritime domain, मतलब सेफ्टी और सिक्योरिटी को और ज़्यादा इनहेंस करना, ये Malabar exercise का ऑब्जेक्टिव है। सो, जो चाइना का जो बिहेवियर है, जो चाइना का जो एग्रेसिव बिहेवियर है, मतलब जो इंक्रीज होता है, जो increasing aggressive behaviour of Chinese vessel, जो चाइना की जो वेसल थी या चाइना की जो पीपल लिबरेशन आर्मी नेवी थी, उसका जो बिहेवियर था वो काफ़ी एग्रेसिव था और जो इंक्रीज होता जा रहा था। सो इस चीज़ को देखते हुए बट और उसके अलावा जो चाइनीज़ की जो कोस्ट गार्ड थी या फिशिंग फ्लीट थी या कमर्शियल शिप थी, वो उसका जो इंडियन और पैसिफिक ओशन में थ्रू आउट उनकी प्रेजेंस इंक्रीज होती जा रही थी। सो इस चीज़ को देखते हुए there have been increasing calls to collaboration among higher and navies. So, so इस चीज़ को देखते हुए बाकी कंट्रीज़ में ये हुई कि चाइना को अगर टैकल करना है तो उनकी नेवीज को थोड़ा साथ होना पड़ेगा या कोलेबोरेशन करना पड़ेगा, बिकॉज चाइनीज़ नेवी के अलावा चाइनीज़ की कोस्ट गार्ड और फिशिंग फ्लीट और कमर्शियल शिप्स का प्रेजेंस इंडियन और पैसिफिक ओशन में काफ़ी इंक्रीज होता जा रहा था और, और ऐसे पास्ट में या फिर ऐसे काफ़ी सारे इंसिडेंट देखे जा चुके हैं। सो, इसी चीज़ को देखते हुए द रिसेंट इंडियन टेंस और इसके अलावा जो इंडिया और चाइना के बीच में जो रिसेंट टेंशन थी वो जो कि एल ए सी पर चल रही थी, वो भी एक काफ़ी मेजर पुश था Australia को Malabar exercise में ज्वाइन करने के लिए। सो, एक, एक काफ़ी मेन बड़ा पॉइंट था इंडिया के लिए। देन इसके बाद Australia का, Australia इससे पहले चाइना को टैकल भी कर सका, बिकॉज मई जो, मई में जो हुआ था, because Australia become more active in conducting freedom of navigation operation mean to push back against China. So मतलब Australia ने ऑलरेडी पहले भी चाइना को पुश बैक किया है ऐसे नेविगेशन ऑपरेशन में, लाइक इसमें इस एक, एक ऐसा ऑपरेशन हुआ था अमेरिकन वॉरशिप के साथ जो मई में near the site of stand off between the Chinese and Malaysian ship South China Sea में। सो साइट सो साउथ चाइना सी में Australia ने Australia ने मलेशियन शिप के साथ चाइना को पुश बैक किया था मई में। सो इस चीज़ को याद रखना। सो इस, सो इस चीज़ को देखते हुए ऑस्ट्रेलिया को Malabar exercise में और इंक्लूड किया। Then इसके बाद जापान और चाइना के बीच में भी डिस्प्यूट चल रहा है। सो इनके पास काफ़ी रीजन है कि चाइना को पुश बैक करने के लिए। सो जापान और चाइना के बीच में भी ऐसे डिस्प्यूट है लाइक सेनकाकू आइलैंड जो जापान बोलता है और चाइना उन आइलैंड को क्या बोलता है, दिया ओ you island. So Japan की तरफ से सेनकाकू आइलैंड और चाइना की तरफ से दिया ओ आइलैंड। सो इस चीज़ को याद रखना। And India saw kinetic action with the Chinese force in multiple location along their border in May and June. So और इंडिया के साथ तो ऑलरेडी चाइना के साथ एग्रेशन बना हुआ। सो ये सारे पॉइंट वो काफ़ी फैक्टर मतलब ये इन्वॉल्व करते हैं, ऐसे क्रूशियल रोल प्ले करते हैं चाइना को और एक्ट और मतलब घेरने के लिए। Then इसके बाद ये मैप है। सो इस मैप में पता चलेगा कि Quad Group जो बना हुआ है, सो कुछ Quad Group में चार कंट्री है। वो कौन कौन सी कंट्री? पहले तो अपनी सॉरी सो Quad Group में पहले तो अपनी इंडिया हो गई, then second होगी Australia, then third होगी जापान और फोर्थ होगी यूएसए। सो यूएसए इन चारों कंट्री ने चाइना को घेर रखा, ये मैंने बताया ऐसे। सो चार कंट्री में हो गई ये चारों कंट्री Quad Group, चारों कंट्री ऐसे ही ये इंडियन ओशन और then this is Pacific Ocean. So ये सो ये चारों कंट्री चाइना को फोकस कर रही है और इसी चीज़ को देखते हुए Malabar exercise को Quad Group की अनऑफिशियल फर्स्ट exercise को फर्स्ट exercise की तरह देखा जा रहा है। Then इसके बाद जो other cooperation between the Quad members, मतलब क्वाड मेंबर्स के बीच में अदर इस मतलब इस Malabar exercise के अलावा और भी ऐसे अदर कॉपरेशन है लाइक इंडिया और यूएसए के बीच में हो गया फोर फाउंडेशन एग्रीमेंट है between between US and US के पार्टनर में पार्टनरशिप जो यूएस जो यूएस अपने अदर पार्टनर्स के साथ करता है, ऐसे ही इंडिया के साथ भी क्या है। लाइक एक हो गया जनरल सिक्योरिटी और मिलिट्री इंफॉर्मेशन एग्रीमेंट जिसको हम जी जिसको हम जी सोमिया बोलते हैं, जिसको सो वो इंडिया ने यूएस के साथ साइन किया। Then इसके अलावा logistic exchange memorandum of agreement जिसको हम लेमोए बोलते हैं, वो भी इंडिया ने साइन किया हुआ है यूएसए के साथ। Then सिस्मो साइन किया हुआ है इंडिया ने यूएसए के साथ। और जो बेका, ये बेका को अभी इंडिया ने हाल फिलहाल में साइन किया गया जिसको हम basic exchange and cooperation agreement बोलते हैं। सो इन सब एग्रीमेंट की वजह से इंडिया और यूएसए की मिलिट्री के बीच में कॉपरेशन काफ़ी और ज़्यादा इंक्रीज है। तो और इस कटआउट को देखो, because US India ने यूएस के साथ बेका बेका एग्रीमेंट को अभी हाल फिलहाल में साइन किया है और ये साइन किया है two plus two ministerial dialogue जो चल रहा है इंडिया और यूएस के बीच में, उनके दौरान ही बेका को इंडिया ने यूएस के साथ साइन किया गया। सो इस चीज़ को याद रखना, इस पॉइंट को याद रखना, because ये अभी रिसेंटली साइन किया, because ये और ये सब साइन किया है ये because ये कटआउट है 27 अक्टूबर 2020 का। सो ये रिसेंट न्यूज़ में है, सो इस चीज़ को याद रखना।
देन इंडिया और जापान के बीच में काफ़ी सारे हैं। देन इंडिया और जापान के बीच में हो गया मिलिट्री लॉजिस्टिक एग्रीमेंट, मतलब सो इस एग्रीमेंट के, इस एग्रीमेंट के थ्रू इंडिया, इंडिया जापान के और जापान इंडिया के मिलिट्री बेसिस का एक्सेस ले सकता है। अगर मतलब ये हो गया कि इंडिया अगर जापान के मिलिट्री बेसिस का एक्सेस ले सकता है और जापान इंडिया के मिलिट्री बेसिस का एक्सेस ले सकता है। सो दोनों एक दूसरे कंट्री के मिलिट्री बेसिस का एक्सेस ले सकते हैं। सो इसका मतलब होगा मिलिट्री लॉजिस्टिक एग्रीमेंट का ये मतलब हुआ। देन इसके अलावा India sign maritime information sharing agreement for maritime domain awareness. So India ने Australia और नेवी के, Australia और जापान के साथ maritime domain awareness agreement sign किया है। सो ये सारे कॉपरेशन हो गए जो इंडिया ने बाकी और क्वाड कंट्री के साथ, मतलब क्वाड मेंबर के साथ साइन किया किया गया अलावा, मतलब Malabar exercise के अलावा। सो इस, सो इस चीज़ को याद रखना। बट एक चीज़, एक इसमें कंसर्न भी ये भी है कि अगर क्या ये जो एनर्जी है वो सेम एनर्जी Quad Group की वो आगे भी चलती रहेगी, बिकॉज अभी यूएसए में देख पता है कि आपको वहाँ पर प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट के इलेक्शन चल रहे हैं। So after the US president election the flow and energy aggression will continue. जो सो, सो जो Quad Group की जो फ्लो है, जो एनर्जी है वो काफ़ी वो कंटिन्यू चलेगी, बिकॉज जो अगर जो बाइडन जो है, जो वहाँ के जो इलेक्शन प्रेसिडेंट के इलेक्शन के कैंडिडेट हैं, अगर वो जो बाइडन अगर जीतते हैं या इलेक्ट होते हैं तो वो चाइना, वो चाइना के खिलाफ काफ़ी सॉफ्ट हैं। सो इस चीज़ को याद रखना, अगर वो चाइना इलेक्ट होते हैं वो चाइना के खिलाफ काफ़ी सॉफ्ट है। सो इस चीज़ को दे, सो इस चीज़ की वजह से जो Quad Group का जो फ्यूचर है वो काफ़ी डार्क हो जाएगा, मतलब अंधेरा सा हो जाएगा। सो उस Quad Group का कोई भी प्रेजेंस नहीं बनेगी अगर जो बाइडन, जो बाइडन अगर उस इलेक्शन को जीतते हैं। सो, सो इस चीज़ को थोड़ा याद, मतलब याद रखना पड़ेगा। देन इसके अलावा जो चाइना की मैन्युफैक्चरिंग रोल एंड डिपेंडेंसी है चाइना के खिलाफ, मतलब चाइना की जो ऑल ओवर वर्ल्ड में चाइना की जो मैन्युफैक्चरिंग रोल है या चाइना की जो डिपेंड, मतलब जो डिपेंडेंसी है चाइना के ऊपर बाहर की वर्ल्ड की या इंडिया की ले ले पार्ट, इंडिया का जो मोबाइल सेक्टर है उसमें सेवन, उसमें सेवेंटी से एट्टी परसेंट चाइना के ही फ़ोन, सेल फोन बिकते हैं। सो इस चीज़ को याद रखना पड़ेगा कि चाइना की इतनी बड़ी डिपेंडेंसी होने के बावजूद अगर हम कैसे चाइना को टैकल कर सकते हैं। सो इस चीज़ को याद रखना पड़ेगा। सो अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC Library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।